हेलो नमस्कार दोस्तों, 11 अप्रैल 2018 की the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम the Hindu के इंपॉर्टेंट editorials हैं वो डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए हमारा डिस्कशन है वो स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज का जो आर्टिकल हम सबसे पहले डिस्कस कर रहे हैं वो करें हम कावेरी विवाद को लेकर। इस आर्टिकल में कुछ पॉइंट्स हैं वो देखते हैं। कंटेक्स्ट देखो ये है कि कावेरी विवाद के बारे में जो इशू फैल रहा था उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने अपनी वर्डिक्ट दी थी। उस वर्डिक्ट को अभी 6 हफ्ते हो गए हैं और उनको अभी प्रॉपर ढंग से इंप्लीमेंट वो नहीं किया गया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट में कहा था कि भाई जो कर्नाटक के शेयर का हिस्सा वो इंक्रीज कर दिया गया था और तुम ये आदेश दिया था सेंट्रल गवर्नमेंट को कि भी आप है जो भी पानी का डिस्प्यूट है इसको ख़त्म करिए, इसके साथ जो एक प्रॉपर स्कीम बनाइए इन 6 हफ्तों में और पानी का जो डिवाइडेशन है इसको क्लियर कीजिए। अब देखो यहाँ पे एक जो ये स्कीम वर्ड है ना, इसके थोड़ा इश्यू हो गया। स्कीम वर्ड पे इश्यू ही हो गया कि एक तमिलनाडु का तो ये कहना है कि भाई यहाँ पे स्कीम का मतलब ये है कि कावेरी वाटर मैनेजमेंट बोर्ड है वो बनाया जा सके, ताकि जो पानी की जो भी वितरण का काम होगा वो सारा उसके द्वारा किया जाएगा। क्योंकि देखो आजकल जो मेन आरोप लग रहा है तमिलनाडु की तरफ से, तमिलनाडु का ऐसा आरोप है कि भाई उसको पानी मिलती नहीं रहा, मतलब ये है कि जो कर्नाटका गवर्नमेंट है उसकी तरफ से पानी रिलीज ही नहीं किया जा रहा है, इसलिए इशू है वो फैल रहा है। उनका तो कहना है ऐसा। जबकि कर्नाटक का ऐसा कहना है कि भाई यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ना कि एक स्कीम बना के काम करना है, उसका मतलब यह है कि एक नई कमेटी बनानी है 5-7 लोगों की, और वो कमेटी वो डिसाइड करेगी कि पानी का वितरण वगैरह कैसे करना है। तो इस चीज़ को लेके विवाद है वो सामना भी वापस क्लियर नहीं हुआ, तो उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को भी लताड़ लगाई है कि भैया आप कर क्या रहे हो, आपका जो काम है वो आप काम क्यों नहीं कर रहे। तो इस बात पर सुप्रीम कोर्ट ने अभी ऐसा कहा है कि देखो इरादे वो ठीक नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट के, और सेंट्रल गवर्नमेंट इसको इंप्लीमेंट वो नहीं करना चाहती। अगर देखो आपको मैं सीधे सीधे वर्डों में बताना चाहूँ इस बात को, तो यहाँ पे भी इश्यू ये है कि आपको पता है कि कर्नाटक में भी आने वाले हैं इलेक्शन, और कर्नाटक में रिसेंटली क्या है कांग्रेस की सरकार है। तो कांग्रेस सत्ता में और बीजेपी ऐसा नहीं चाहती है अभी रिसेंटली कि इस पानी का इश्यू अगर वो उसको अभी सेटलमेंट कर दिया जाए तो उसका जो वोट बैंक का इश्यू है वो उसके खिलाफ जा सकता है, तो कहीं ना कहीं उनको वोट बैंक में लॉस हो सकता है। इसलिए बीजेपी इस इश्यू को इम्प्लीमेंट करने में थोड़ा डिले कर रही है, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि अगर उन्होंने कावेरी जो मैनेजमेंट बोर्ड है वो बना दिया तो उसका इश्यू ये होगा कि फिर लोगों के सेंटिमेंट्स हैं वो कांग्रेस के सपोर्ट में हो जाएंगे, तो कहीं ना कहीं उन्हें इलेक्शन में लॉस हो सकता है। तो देखो मेन इश्यू तो है ये, इसकी वजह से ही सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को भी लताड़ लगाई कि भी आपका जो काम है ना अपना काम कीजिए। इसका सुप्रीम कोर्ट का भी थोड़ा यहाँ पे इश्यू बताया जा रहा है कि भाई सुप्रीम कोर्ट को इसमें कोई भी असंदिग्धता है, कोई भी एम्बिग्यूटी वो नहीं रखनी चाहिए थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जब ये स्कीम वर्ड बोला तो वहाँ पे क्लियर करना चाहिए था कि इस जो स्कीम वर्ड है इसका मतलब भाई ये है, तो या तो ये है कि कावेरी वाटर मैनेजमेंट बोर्ड है उसकी बात की जा रही है, फिर नई कमेटी बनाने की बात है, वो क्या सब कुछ क्लियर करना चाहिए था ताकि ऐसा इश्यू हो ही ना, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को पता था कि दोनों स्टेट में कोई ना कोई इस तरह की चालबाजी वो खेली जाएगी। अब देखो सुप्रीम कोर्ट ने लताड़ लगाने का एक दूसरा रीजन ये भी है कि जो 6 हफ्ते की बात थी ना कि भाई 6 हफ्तों में आप जो मैनेजमेंट बोर्ड वगैरह वो बना के इसको डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह वो कंप्लीट कीजिए। तो अभी हुआ क्या, तमिलनाडु जो जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने काम ये किया कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने पहले तो कोई डिसीजन लिया नहीं, और जो ही 6 हफ्ते कंप्लीट होने लगे तब सेंट्रल गवर्नमेंट सब सुप्रीम कोर्ट के पास रिक्वेस्ट डालती है कि भाई आपका जो स्कीम वर्क था ना इसका थोड़ा हमें मतलब समझ में नहीं आ रहा, आप हमें थोड़ा क्लियर कीजिए कि किस तरीके से हमें काम करना है। तब सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि देखो आप बेवकूफ़ तो बनाओ मत, जो आपका काम कहा गया था वो आप काम कीजिए, क्योंकि हम समझ रहे हैं कि आपको जब बोला गया था कि भाई आपको जब भी काम करना है, कमेटी बनानी है या मैनेजमेंट बोर्ड बनाना है, तो आपने अभी तक क्यों नहीं किया। अगर आपको इशू था तो आप स्टार्टिंग में बताते हैं कि हमें इसका मतलब ही नहीं समझ में आया। आप इतने दिन तो हाथ पे हाथ धर के बैठे थे और जो ही 6 हफ्ते कंप्लीट होने के बाद तब आप बोल रहे हो कि हम इसका मतलब नहीं समझ में आ रहा, तो आपको कुछ ना कुछ एक्शन है वो लेनी है। देखो यहाँ पे राइटर के द्वारा कुछ पॉइंट आते हैं वो काम के हैं, हम उनकी तरफ फोकस है वो कर लेते हैं। सबसे पहली बात ये आती है कि देखो एक तो जो कर्नाटक और तमिलनाडु का जो एरिया जहाँ पे कावेरी रिवर बहती है उस वाले एरिया में जो फसल बोई जाती है ना उस पर फोकस करना चाहिए। किस तरीके से, क्योंकि जो जिस एरिया में पानी वहाँ पे ज़्यादा हो गया बट उसके बाद भी वहाँ पे वो फसल बोनी चाहिए जिसको पानी की नीड कम हो, क्योंकि ऑब्वियसली अगर तमिलनाडु में जो तमिलनाडु और कर्नाटक में जो कावेरी रिवर के आसपास का एरिया है उस वाले एरिया में अगर कम पानी की फसल बोई जाएंगी तो उसका इफेक्ट ये होगा कि लोगों को ज़्यादा पानी मिलेगा, मतलब ज़्यादा दूर तक पानी मिल पाएगा। अगर जो कोस्टल एरिया वाले लोग हैं वही ज़्यादा पानी वाली फसल बोलेंगे तो पानी उनको ज़्यादा मिलेगा पर बाकी लोगों को पानी कम मिल पाएगा। इसलिए अगर वो कम पानी वाली फसल बोएंगे तो बाकी लोगों को जो पानी है वो भी मिल पाएगा और इससे जो वहाँ पे वाटर क्राइसिस है वो दूर हो जाएंगे। मतलब जो कावेरी रिवर का जो बेसिन वाला एरिया है उसमें कम पानी वाली फसल पे फोकस करना चाहिए। इसके साथ ही जो वहाँ पे कावेरी फैमिलीज है ना उनका निर्माण करना चाहिए। ऐसा नहीं कि कावेरी फैमिलीज का निर्माण अभी पहली बार करने की बात है, इससे पहले भी दोनों स्टेटों में कावेरी फैमिलीज है वो बनाई गई थी, ताकि इसकी वजह से भी जो वाटर का मैनेजमेंट है उसको ढंग से अरेंज है वो किया जा सके। इसके बाद में एक बात ये आती है कि देखो ये जो भी पैनल वगैरह बनाने की बात की जा रही है वाटर मैनेजमेंट बोर्ड, इसमें एक्सपर्ट लोग होने चाहिए, मतलब काफ़ी एक्सपर्ट लोग होने चाहिए और जो एक तरीके से स्वतंत्र निर्णय है वो ले सकें, उनकी यहाँ पे बात की जा रही है कि भाई उन लोगों को इन्वाइट करना चाहिए और एक्सपर्ट के द्वारा सोल्यूशन है वो लेना चाहिए ताकि इसका प्रॉपर समाधान है वो किया जाना चाहिए। इस मुद्दे पर वोट बैंक पॉलिटिक्स है वो नहीं खेलनी चाहिए, क्योंकि देखो क्लियर बात ऐसी है कि आपको पता है पानी है वो लोगों के भी सेंटीमेंट से जुड़ा हुआ है और आज के टाइम पे वाटर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया, वाटर क्राइसिस भी बढ़ रहे हैं। तो ऐसे माहौल में जो पॉलिटिशियन है इनको वोट बैंक का सहारा वो नहीं लेना चाहिए और इन्हें डायरेक्टली इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए कि हाँ भाई जहाँ पे पानी की नीड है और जिस एरिया के जो भी प्रावधान किए गए उन प्रावधान के अकॉर्डिंग काम वो किया जा सके। यहाँ पे वोट बैंक पॉलिटिक्स से दूर रहना चाहिए क्योंकि ये कहीं ना कहीं लोगों के सेंटीमेंट से जुड़ा हुआ है, तो पॉलिटिशियंस को ऐसे स्टेप है वो नहीं उठाने चाहिए। इसके बाद में बात ये आती है कि जो पानी है ना इसको कई बार कुछ लोगों का ऐसा कहना है या कुछ ग्रुप्स का ऐसा मानना है कि पानी को कोंकण लिस्ट में शामिल कर दिया जाए, क्योंकि देखो अभी क्या है पानी है वो है स्टेट लिस्ट में, तो पानी लिस्ट में है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो सुप्रीम कोर्ट हुआ या फिर हाई कोर्ट है, कोई जो भी कोर्ट है वो भी एक्चुअली इस मामले में निर्णय नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि इशू ये रहता है कि भाई स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है और उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट है या सुप्रीम कोर्ट है कोई भी वर्डिक्ट वगैरह कोई भी काम सॉरी पानी अभी है स्टेट लिस्ट में, और अगर अभी इस पर कॉन्करेंट लिस्ट में इसको शामिल कर दिया जाएगा तो इसका मतलब क्या होगा कि इस पर जो कानून है वो सेंट्रल गवर्नमेंट भी बना सकेगी। तो राइटर का ऐसा कहना है कि भाई जो पानी को कॉन्करेंट लिस्ट में डालना ही चाहिए, इसका बेनिफिट ये हो जाएगा ताकि पानी को प्रॉपर ढंग से डिवाइड करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट लॉ वगैरह बना सकेगी, क्योंकि अभी स्टेट गवर्नमेंट है वो बनाती है, जबकि पानी आपको पता है कि रिवर ऐसा तो है नहीं कि किसी एक स्टेट से बहती हुई फ्लो करती है, रिवर तो काफ़ी सारे स्टेट के बॉर्डर भी बनाती है, उनके बीच से फ्लो करती है। तो ऐसे माहौल में अगर सेंट्रल गवर्नमेंट प्रॉपर रूल वगैरह बनाए, वो थर्ड पार्टी रूल बना रही है तो वो ज़्यादा अच्छे बनाएगी। तो ये बात यहाँ पे की बात है वो की जा रही है। और जो रिवर अपने ही एरिया में बहती है उसके ऊपर स्टेट भी कानून वगैरह बना सकते हैं। तो कॉन्करेंट लिस्ट में आपको पता है कि स्टेट और सेंट्रल दोनों कानून वो बना सकते हैं। इसके बाद में बात आती है वोट बैंक की, कि वोट बैंक का जो मुद्दा है इसको दूर रखना चाहिए पानी के मुद्दे से, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमारी डेमोक्रेसी को भी नुकसान पहुंचा रहा है और इसकी वजह से लोगों में भी जो नफरत है वो बढ़ रही है और ये हमारे देश की एकता यूनिटी के लिए भी एक तरीके से प्रभाव कर रहा है, एकता या यूनिटी को भी कहीं ना कहीं प्रभावित कर रहा है। तो हमें ऐसे मुद्दों को तवज्जो वो नहीं देनी चाहिए। तो ये थे इस आर्टिकल के कंप्लीट पॉइंट जो हम यहाँ पे डिस्कस किए और जिसपे यूपीएससी एग्जाम में क्वेश्चन वगैरह पूछ सकती है। तो हमने सारा रिवाइज कर लिया कि भाई सारा सीन है क्या। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया हुआ है इराक वार पे। कंटेक्स्ट ये है कि 2003 पे एक्चुअली यूएसए ने इराक पे हमला किया था। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे वहाँ पे डिक्टेटर जो तानाशाही रूलर थे जिनका नाम था सद्दाम हुसैन, उनके ऊपर काफ़ी आरोप लगे थे। मेनली उनके ऊपर दो आरोप लगाए थे यूएसए ने। एक आरोप तो ये लगाया था कि भाई जो सद्दाम हुसैन है वो एक्चुअली केमिकल वेपन है, उनको मतलब तैयार कर रहे हैं, तो एक तरीके से काफ़ी मास डिस्ट्रक्शन हो सकती है, मतलब काफ़ी लोगों की वो जाने लेने का ऐसा ऐसा कुछ प्लान वगैरह बना रहे हैं, तो इसलिए उन पर अटैक किया गया था इराक पे। इसके बाद में एक दूसरा रीजन था, वो था कि भाई ऐसा आरोप लगाया गया था इराक के ऊपर कि इराक के जो लिंक है वो अलकायदा के साथ है, मतलब डायरेक्टली लिंक किए गए थे और आपको पता है कि अलकायदा ने यूएसए के ऊपर अटैक किया था, तो इसलिए यूएसए ने क्या किया, इराक को भी अटैक कर दिया था 2003 में। बट राइटर का ऐसा कहना है कि जो उन्होंने रीजन दिए थे लोगों को या पूरे वर्ल्ड को जो रीजन दिए वो दोनों ही रीजन कहीं ना कहीं पॉसिबल थे नहीं, या ना ही दोनों के दोनों रीजन गलत थे। मतलब ना तो वहाँ पे केमिकल वेपन का कोई प्रूफ हो पाया गया था, ना केमिकल और बायोलॉजिकल दोनों तरह के वेपन। इसके साथ ही ना ही अलकायदा के साथ कोई रिलेशन वगैरह का कोई संबंध वहाँ पे प्रूफ हो पाया गया था। इवन हुआ उल्टा ये कि जब इराक पूरा खत्म हो गया उसके बाद वहाँ पे अलकायदा ने अपने पैर जमाना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि देखो जब वहाँ पे इराक को एक तरह से पूरा डिस्ट्रॉय या खत्म कर दिया गया तो वहाँ की जो आर्मी के जो भी लोग वगैरह थे, जो भी मतलब आर्मी में जॉब वगैरह करते थे, उन लोगों को अब रोजगार नहीं मिला, तो वो लोग करें क्या? तो ऑब्वियसली अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए कुछ ना कुछ तो करेंगे। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, किसने तो ISIS को ज्वाइन कर लिया, किसने अलकायदा को ज्वाइन कर लिया, क्योंकि उन्होंने इस तरह के ग्रुप ज्वाइन करना शुरू कर दिया। और उसका नुकसान ये हुआ कि ईरान है वो आज एक तरीके से अनस्टेबल बन के रह चुका है। मतलब ईरान जितना सद्दाम हुसैन के टाइम पे स्ट्रॉन्ग था वो बन के ही नहीं रहा है। वो अलग बात है कि सद्दाम हुसैन डिक्टेटर थे या नहीं थे, वो इशू नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे इशू है कि इराक की जो इंस्टेबिलिटी है वो भी और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और देखा जाए तो जब इराक वार किया गया था उस टाइम पे यूनाइटेड नेशन की परमिशन भी नहीं ली गई थी, केवल और केवल यूएसए ने और उसके जो पड़ोसी देश थे, जो भी उसके हेल्पर देश जो भी उसके एक तरीके से आप बोल सकते हो कि साथ के देश थे, उन्होंने अटैक वो किया था और इस चीज़ को अंजाम दिया था। बट जो रिजल्ट है वो भी ना के बराबर है। और हालात ही हो रखे हैं अभी कि यूएसए खुद भी इन चीज़ों से सफ़र वो कर रहा है। यूएसए की फोर्स आज भी इराक के अंदर लड़ रही है और कहीं ना कहीं यूएसए को भी इस चीज़ का नुकसान है उठाना पड़ रहा है। ISIS है उसके कदम भी लगातार बढ़ते गए हैं, इसके साथ में बेरोजगारी है वो भी और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो मतलब कुल मिला के बात यह है कि भी इराक का माहौल है सारा खराब हो रखा है, एक तरीके से पूरे गुड़ गोबर सा हो रखा है। ये सारा कंटेक्स्ट था और जो मेन मुद्दा था वो हमने यहाँ पे देख लिया, ज़्यादा कुछ इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। इसके बाद में अगला जो आर्टिकल आया हुआ है फॉरेस्ट पॉलिसी को लेके। कंटेक्स्ट है कि गवर्नमेंट ने नई फॉरेस्ट पॉलिसी की बात की है 2018 की, उसको लेके। तो राइटर हैं इस चीज़ को थोड़ा क्रिटिसाइज कर रहे हैं यहाँ पे। फिर राइटर का थोड़ा अपना व्यू है, अपने पॉइंट है वो दिए गए हैं। राइटर का देखो ऐसा कहना है कि देखो जो गवर्नमेंट ये कह रही है कि भाई फॉरेस्ट का एरिया वो बढ़ा है कुछ डाटा के अकॉर्डिंग, तो जो ये राइटर हैं इनके ऐसे आरोप लगा रहे हैं कि भाई जो गवर्नमेंट के पास है वो रियल सिचुएशन नहीं है, मतलब गवर्नमेंट जो रियल डाटा है उनको सामने लेके नहीं आती है। गवर्नमेंट के डाटा जो भी है, गवर्नमेंट की जो रिपोर्ट है उनमें काफ़ी कुछ खामी है। डाटा गवर्नमेंट के पास है कोई बात नहीं, बस उन डाटा में बहुत कमी है। गवर्नमेंट क्या करती है, फॉरेस्ट के लिए जो भी डाटा कलेक्ट करती है उसको एक साथ कलेक्ट नहीं करती। कुछ डाटा को 2 साल पहले के डाटा को यूज किया जाता है, कुछ जगह डाटा है उसको एकदम नया यूज किया जाता है। और ना ही फॉरेस्ट की जो डेफिनेशन है वो क्लियर है। कई जगह तो ऐसा होता है कि एक पेड़ यहाँ पे होगा, उसके बाद 15 फीट के बाद एक पेड़, मतलब बहुत दूर दूर तक पेड़ होते हैं, उनको भी फॉरेस्ट में काउंट किया जाता है। और कई बार ऐसा होता है कि काफ़ी क्लोज क्लोज फॉरेस्ट पेड़ है उनको भी फॉरेस्ट में काउंट हो नहीं किया जाता। यहाँ पे राइटर का कहना है कि एक तो देखो फॉरेस्ट की डेफिनेशन है वो क्लियर नहीं है। इसके साथ ही बात ये आती है कि अभी state of the forest report 2017 आई थी ना, इसमें भी एक्चुअली डाटा वो क्लियर नहीं है। क्यों डाटा क्लियर नहीं है? इनका ऐसा कहना है कि देखो जो फॉरेस्ट का एरिया है ना वो ऊपर नीचे हो रहा है, मतलब कभी बढ़ रहा है कभी ज़्यादा घट रहा है, ऐसा कुछ सामने आ रहा है। क्योंकि देखो फॉरेस्ट जो state of the forest report है इसमें तो ये कहा गया है कि फॉरेस्ट का एरिया वो बढ़ रहा है, जबकि कुछ डाटा ऐसे हैं गवर्नमेंट या कुछ गवर्नमेंट ने दूसरे आंकड़े इस तरीके रिलीज किए हैं जिनको देख के ऐसा लग रहा है कि भाई फॉरेस्ट का एरिया बढ़ा नहीं घटा है। एक डाटा देखो ये आया सामने कि देखा जाए तो 36,575 हेक्टेयर जो ज़मीन है ना वो एक्चुअली इंडस्ट्रियल एरिया को ट्रांसफर कर दी गया, मतलब 36,575 करोड़ जो एरिया हेक्टेयर एरिया है इस एरिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए ज़मीन है वो दी गई है। तो आप समझ सकते हो कि काफ़ी बड़ी मात्रा में ज़मीन का एरिया है, और अगर इतनी मात्रा में पेड़ों को काटा गया तो ऑब्वियसली इतनी मात्रा में पेड़ों को लगाया तो नहीं गया, ये तो श्योर है। तो मतलब जितनी तेजी से पेड़ कट रहे हैं ना उतनी तेजी से अगर आप मान भी लो कि पेड़ लग रहे हैं तो भी देखा जाए तो फॉरेस्ट का एरिया नहीं बढ़ रहा है। तो मतलब क्या है यहाँ पे राइटर का कहना, राइटर यहाँ पे इस चीज़ की तरफ इंडिकेट कर रहे हैं कि देखो गवर्नमेंट जो बार बार दावे करेगी फॉरेस्ट एरिया बढ़ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। सारे डाटा गवर्नमेंट को पब्लिक डोमेन में क्लियर रखने चाहिए। एक तरीके से बोलते हैं ना कि सारा डाटा अगर एक साथ होगा तो लोग इसको आपस में क्रॉस चेक भी कर सकते हैं ना कि हाँ भाई ऐसा ऐसा नहीं है। अभी गवर्नमेंट ने एक साइड तो कह दिया कि हाँ भाई फॉरेस्ट एरिया बहुत बढ़ रहा है, दूसरी साइड ये कह दिया कि हाँ भाई इंडस्ट्री के लिए हम पेड़ जमीन खूब दे रहे हैं, मतलब फॉरेस्ट बढ़ा भी रहे हो जमीन भी खूब दे रहे हो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, और ना ही गवर्नमेंट इतना इस पर ज़्यादा फोकस है वो कर रही है। इसके साथ ही बात ये आ रही है कि जो सभी इन्वायरमेंट का जो एक्ट है ना उनको एक्चुअली फॉरेस्ट एक्ट में शामिल किया जाए, क्योंकि देखो जब सारे एक्ट इन्वायरमेंट वाले फॉरेस्ट में इंक्लूड हो जाएंगे तो फॉरेस्ट की एक क्लियर डेफिनेशन हो जाएगी कि हाँ भाई ये फॉरेस्ट की परिभाषा है, आप उसके अकॉर्डिंग फिर आगे रूल रेगुलेशन या जो पॉलिसीज है वो बना सकते हो।
यहाँ पे फिर एक बात की जाती है कि हमारे देश में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 है ना, उसके तहत ये प्रावधान किया गया है कि भाई जो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी है वो बनाई जाएगी हर लोकल बॉडी या हर लोकल एरिया में। ये प्रावधान किया गया है बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 के तहत कि एक लोकल बॉडी है, एक लोकल कमेटी है, वो बनेगी और वो एक्चुअली फॉरेस्ट या बायोडाइवर्सिटी को कंट्रोल या मॉनिटर है वो करेगी। अब बात ऐसी है कि ये जो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी है ना, ये एक्चुअली पीपल बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर है वो तैयार करती है। मतलब लोगों के द्वारा लोगों की जो राय वगैरह है उनको लेके एक रजिस्टर तैयार करती है बायोडाइवर्सिटी के लिए, और उसके पास सही डाटा होता है। तो राइटर का ये कहना है कि जो पीपल बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर ना, इस रजिस्टर का डाटा यूज करना चाहिए और इसमें एक्चुअली फोकस करना चाहिए, वो करना चाहिए लोकल एरिया को, क्योंकि देखो फॉरेस्ट के जो आसपास लोकल एरिया होता है ना, उनको रियलिटी पता होता है कि कितने फॉरेस्ट तो कट रहे हैं, कितने नहीं कट रहे। तो गवर्नमेंट को लोकल लेवल पे यहाँ पे काम हो करना होगा। इसके साथ ही बात की जा रही है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के द्वारा हमें फॉरेस्ट का कवरेज है वो भी बढ़ाना है। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट खुद अकेले प्रावधान कर सके, क्योंकि आप जानते हो कि गवर्नमेंट का मैनेजमेंट में काफ़ी बड़ा इशू रहता है। तो पब्लिक और प्राइवेट दोनों की पार्टनरशिप को कंसिडर करते हुए हमें जो फॉरेस्ट का एरिया है वो बढ़ाना है। इसके साथ ही जो डिफॉरेस्टेशन का जो माहौल है ना, उसको भी हमें कहीं ना कहीं कंट्रोल करने की जरूरत है। मतलब फॉरेस्ट लगाना ही बड़ी बात नहीं है, फॉरेस्ट को लगा के उसको कंजर्वेशन करना भी जरूरी बात है। इसके बाद वो पेड़ पौधे कटने भी नहीं चाहिए। अगर 2 पेड़ कट रहे हैं तो उसकी जगह 10 पेड़ लगने भी चाहिए, क्योंकि पूरा फॉरेस्ट तैयार होने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इसलिए हमें एफोरेस्टेशन की तरफ फोकस करना है, ना कि डिफॉरेस्टेशन की तरफ। अब राइटर के द्वारा ऐसा कहना है कि कई बार कुछ लोगों का ऐसा कहना होता है कि भाई फॉरेस्ट वगैरह में आग लग जाती है, उसकी वजह से भी हमारे देश के काफ़ी सारे फॉरेस्ट हैं वो चले जाते हैं। तो राइटर ये कह रहे हैं कि देखो फॉरेस्ट में जो आग वाग लगने से इतना नुकसान नहीं होता जितना नुकसान होता है इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज से, क्योंकि आज के टाइम पे हमारे देश में इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज ना फॉरेस्ट में वो बहुत बढ़ रही हैं। और इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है, देखो आपको पता है कि इंडस्ट्री ये तो है नहीं कि एक आधी हेक्टर में लग जाती है, इंडस्ट्री लगाने के लिए तो बहुत बड़ा एरिया चाहिए, तो हम लोग काफ़ी सारे पेड़ों को काटा जाता है। उसके बाद में बात क्या होती है, इंडस्ट्री काफ़ी सारा पोल्यूशन करती है, पानी वगैरह भी बहुत यूज करती है। तो मतलब हुआ क्या कि वो काफ़ी सारे रिसोर्सेज को यूज ही कर लेती है, तो पेड़ पौधों को रिसोर्सेज कम मिलेंगे और उनको मिलेगा गंदा वगैरह पानी, वो पोल्यूटेड पानी। तो वो पोल्यूटेड पानी ऑब्वियसली कहीं ना कहीं जो उनकी क्वालिटी है फॉरेस्ट की उसको कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचेगा। तो ऑल ओवर बात क्या हुई कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज ना हमें उन पर लगाना होगा, तभी हम फॉरेस्ट वाले एरिया को मैनेज वो कर सकते हैं। तो ये बात यहाँ पे राइटर के द्वारा की गई, काफ़ी अच्छा पॉइंट है, आप इसको ऐड है वो कर सकते हो। तो ये थी डिस्कशन के जो कुछ पॉइंट्स है जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए। अब देखते हैं आगे। आगे जो एक आर्टिकल आया था उस आर्टिकल में एक्चुअली नेपाल के बारे में कहा गया था कि नेपाल और इंडिया रिलेशन में, तो नेपाल और इंडिया रिलेशन के बारे में हमने कल ही डिस्कस किया था आर्टिकल, और इसमें एक दो पॉइंट ये नए आए कि भाई इंडिया को एक्चुअली नेपाल में जो भी प्रोजेक्ट लगा बात की जा रही है कि आपने एग्रीमेंट तो कर लिया कि हाँ भाई हम आपके वाटर के लिए प्रोजेक्ट लगेंगे, उन प्रोजेक्ट को इंडिया को कंप्लीट करना चाहिए। इंडिया की भी दिक्कत यह कि इंडिया सभी कंट्रीज को हाँ तो हो जाता है कि हाँ भैया हम आपके देश में प्रोजेक्ट लगाने वाले हैं, बट लगाता कुछ नहीं, एकदम धीरे धीरे काम चलता रहता है। बात करता है 5 साल में लगाएंगे, प्रोजेक्ट चलता है 20 साल तक भी पेंडिंग है, हवा में लटकता रहता है। तो एक तो इंडिया को अपनी जो ये एफिशिएंसी है ना इसको बूस्ट करना होगा और काम टाइम पे करने की आदत है उसको सुधारना होगा कि काम टाइम पे किया जाए।
इसके बाद में बात आती है कि देखो नेपाल है ना, वो एक्चुअली आपको पता है हिली एरिया, तो वहाँ पे रिवर्स वगैरह काफ़ी है, मतलब नेपाल के पास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी या हाइड्रो एनर्जी है उसकी काफ़ी बड़ी तादाद है, वहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी उसको काफ़ी मात्रा में जनरेट हो कह सकते हैं। तो राइटर का कहना है कि इंडिया को नेपाल के साथ इस तरीके के एग्रीमेंट करने चाहिए और उन एग्रीमेंट्स को जल्द से जल्द कंप्लीट भी करना चाहिए एक तरीके से साइन करके, मतलब प्रोजेक्ट के बारे में डील साइन करनी चाहिए कि वही वहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के प्रोजेक्ट लगाए जा सकते हैं, तो उन प्रोजेक्ट्स को लगाया जाए, उन प्रोजेक्ट्स को लगा के फिर उस तरीके से फेयर तरीके से यूज करना चाहिए ताकि इंडिया भी सिक्योर जो एनर्जी सिक्योरिटी के लिए दूसरे देशों पर, मतलब जो और जैसे चाइना हुआ या फिर यूरेनियम वगैरह के लिए कनाडा पे डिपेंड रहता है, तो उन कंट्रीज पे निर्भर है वो ना रहे और एक तरीके से जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी तरफ भी अच्छा कदम रहेगा। तो इंडिया को नेपाल के साथ रिलेशन की तरफ इन स्टेप की तरफ या इन कदमों की तरफ स्टेप है वो उठाने चाहिए। तो ये कुछ दो तीन आर्टिकल में कुछ बेसिक पॉइंट थे जो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। तो ये थी आज की हमारी डिस्कशन। फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.